वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हाँ, बेल आइकन भी प्रेस करें।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya TV पर। हम बात करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे आकाशीय बिजली गिरने की घटना के विषय में, समझेंगे कि आखिर ये घटना कैसे घटित होती है, इसके पीछे कौन-कौन से वैज्ञानिक कारक कार्य करते हैं, और ये भी समझेंगे कि कैसे इस घटना की वजह से हर साल लगभग 24000 लोगों की मृत्यु हो जाती है और भारत में बिजली गिरने की घटना से मृत्यु दर ज़्यादा क्यों है, इसको भी हम समझने का प्रयास करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि कल अर्थात रविवार को देश के कई हिस्सों में बिजली गिरने की घटना घटित हुई और इसके वजह से उत्तर प्रदेश में ही सिर्फ 40 से अधिक लोगों की मृत्यु हो चुकी है, राजस्थान में 23 से अधिक लोगों की मृत्यु हो चुकी है, मध्य प्रदेश में भी 7 से 8 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और कई अन्य राज्यों में इस तरह की घटनाएं सुनने में आ रही हैं। और साथ ही साथ जो घायलों की संख्या है वह सैकड़ों में है। इसी की वजह से कहा जा रहा है कि एक दिन में सैकड़ों लोगों की मृत्यु का कारण ये बिजली गिरने की घटना घटित हुई है। आपको पता है कि जो बिजली गिरने की घटना है यह सिर्फ न लोगों को ही नहीं, नुकसान नहीं पहुंचाती, बल्कि संपत्ति और मवेशियों को भी यह क्षति पहुंचाती है। कई जगह पर इसका जो विभत्स रूप भी देखा जा रहा है, जैसे कि झारखंड में बिजली गिरने की घटना की वजह से एक ही परिवार के 4 लोगों की मृत्यु हो गई। और यह जो पहली घटना है यह कोई पहली बार घटित नहीं हो रही है। पिछले साल अगर देखा जाए तो 24 से 25 जून को ही ये क्या हुआ था, बिहार में 83 लोगों की मृत्यु हो गई थी, यूपी में 24 लोगों की मृत्यु हो गई थी। और हर साल अगर हम देखें तो भारत में बिजली गिरने की घटना की वजह से 2100 से लेकर 2200 लोगों की मृत्यु होती है। अगर कुछ वर्षों में देखा जाए तो ये आंकड़ा और ज़्यादा दिखाई देता है। जैसे वर्ष 2013 में लगभग 2833 लोगों की मृत्यु हुई थी, 2014 में जो है कि 2582 लोगों की मृत्यु इसके वजह से हुई थी। और यह जो भारत में बिजली गिरने की सर्वाधिक घटनाएं अगर राज्यों के हिसाब से देखें तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा होती हैं, उसके बाद जो है कि महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड और उड़ीसा का स्थान होता है। हर साल जो हजारों लोगों की मृत्यु बिजली गिरने के कारण होती है भारत में, बावजूद इसके जो गृह मंत्रालय है, जो कि आपदा के लिए अर्थात डिजास्टर के लिए नोडल एजेंसी है, वह बिजली गिरने की घटना को आपदा की सूची में शामिल नहीं करता। क्योंकि बिजली गिरने की घटना आपदा की सूची में शामिल नहीं है, इसी के कारण जो लोग पीड़ित होते हैं इसके, उनको राष्ट्रीय आपदा राहत निधि का भी हिस्सा नहीं मिलता, लाभ नहीं मिलता। हाँ, राज्य सरकार या केंद्र सरकार भी उनको जो है कि मुआवजा देने की घोषणा करती है, लेकिन राष्ट्रीय आपदा राहत निधि से डायरेक्ट उनको लाभ नहीं मिलता। अगर देखा जाए तो आकाशीय बिजली गिरने की घटना के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भारत का सर्वाधिक संवेदनशील क्षेत्र है वह उत्तर भारत का क्षेत्र है, और यहाँ पर क्या होता है, बिजली गिरने की घटनाएं जब घटित होती हैं तो सैकड़ों लोगों की मृत्यु होती है। हालांकि भारत में जो बिजली गिरने की वजह से होने वाली मृत्यु बहुत ज़्यादा है अगर हम अमेरिका से कंपेयर करें, अमेरिका में हर साल लगभग 30 से 32 लोगों की मृत्यु होती है, जबकि हमारे यहाँ आपको हमने बताया 2100 से लेकर 2200 लोगों की मृत्यु होती है। अगर बिजली को और आप देखें वर्ल्ड वाइड में तो हर सेकेंड लगभग जो है कि 40 बार बिजली गिरने की घटना हो रही है और प्रति अगर प्रतिदिन के हिसाब से देखें तो लगभग 4 मिलियन जो है कि 4 मिलियन टाइम क्या होता है बिजली गिरने की घटना होती है और इसी की वजह से लगभग 24,000 लोगों की मृत्यु हो जाती है। यह जो 24,000 लोगों की मृत्यु हर साल होती है यह तब है जब बिजली गिरने के कारण जो लोग बिजली गिरने के शिकार होते हैं, जिनके ऊपर बिजली गिरती है, उसमें से मात्र 10% लोगों की मृत्यु होती है। बावजूद इसके 24,000 लोगों की मृत्यु हो जाती है। इसके अलावा जो लोग बच भी जाते हैं वो विकलांग हो जाते हैं, मानसिक बीमार हो जाते हैं, बहरेपन के शिकार हो जाते हैं, कई तरह की चुनौतियां उनके सामने आती हैं। प्रश्न आएगा कि भारत में मृत्यु ज़्यादा क्यों होती है? तो सबसे पहले तो यह है कि भारत में जो चेतावनी प्रणाली है वह ना ही मजबूत है ना ही प्रभावी है। अर्थात हमारे यहाँ जब मानसून का समय चल रहा होता है तो हमारे यहाँ जो है कि ऐसी प्रणाली नहीं है कि हर घंटे दो घंटे पे चेतावनी जारी किया जाए कि अब मानसून का समय है, बादलों का निर्माण होगा, बादलों का घर्षण होगा, उसकी वजह से बिजली गिरेगी, कृपया आप बाहर ना जाएं। दूसरा जो हमारे यहाँ सटीकता है अनुमान कर, व्यक्त करने की, पूर्वानुमान व्यक्त करने की, वो भी बहुत अच्छी नहीं है। इसके वजह से क्या होता है, हमारी चेतावनी प्रणाली थोड़ा सा कमज़ोर नजर आती है और इसकी वजह से भी हमारे यहाँ मृत्यु होती है। चूँकि अमेरिका वगैरह अन्य देशों में क्या चेतावनी प्रणाली काफ़ी मजबूत है, इसकी वजह से वहाँ पर जो है कि पहले से सूचना जारी कर दिया था कर दिया जाता है, लोग भी उसको मानते हैं, इसकी वजह से वहाँ पर मृत्यु नहीं होती। भारत में यह भी है कि बिजली गिरने के जो कारण है उसके वैज्ञानिक जो क्रियाविधि है लोग उससे भी परिचित नहीं है और इसकी वजह से और मृत्यु होती है। आगे मैं बताऊंगा कि वैज्ञानिक कारण क्या क्या हैं। इसके अलावा भारत में जो मानसूनी हवाओं की वजह से वर्षा होती है और जो मानसून है वो अपनी अनिश्चितता के लिए जाना जाता है, तो कब कितने बादलों का निर्माण कर दे, कब ये बिजली गिरने का कारण बन जाए, ये भी थोड़ा सा अनिश्चित होता है। इसके अलावा जो मानसून का समय होता है उसी में क्या होता है, खेती किसानी का कार्य होता है, तो किसान लोग बाहर होते हैं और खेतों में बिजली गिरती है और लोग जो है किसका शिकार हो जाते हैं। और कई बार ये भी देखा गया है कि लोग बिजली गिरने की घटना को एक दैवीय आपदा मानते हैं, तो उनका कहना होता है कि जब बिजली गिरे गिरना होगी तो गिरी जाएगी, चाहे हम घर में रहें, तो इसलिए वह अपने कार्यों में व्यस्त रहते हैं। इसके अलावा जो हमारे पास डॉपलर रडार जितनी मात्रा में होने चाहिए वो नहीं है। डॉपलर रडार क्या करते हैं कि वायु में आर्द्रता कितनी है, डायरेक्शन क्या है, कितना जल्दी बादल का निर्माण हो सकता है, इन सब चीज़ों को बहुत सटीक तरीके से जानकारी देते हैं। अगर हमारे पास डॉपलर रडार ज़्यादा होते तो हो सकता है हमारी जो चेतावनी प्रणाली है वो भी काफ़ी मजबूत होती। अब थोड़ा हम समझते हैं आकाशीय बिजली के बनने और चमकने और गिरने की घटना की वजह से उस घटना ये कैसे होती है इसको समझते हैं। लेकिन सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ों को समझ लीजिए। तो थोड़ा सा साइंस की चीज़ों पर हम बात कर लेते हैं। आपको पता है कि दुनिया के हर चीज़ का जो सबसे छोटा कण होता है उसको आप अणु बोलते हैं, एटम बोलते हैं। अर्थात आपके पास जो भी चीज़ है वह क्या है, कई अणु या एटम से मिलकर बना हुआ है। और जो भी किसी भी चीज़ का कण लीजिए, एटम में क्या होंगी, तीन चीजें होंगी, प्रोटॉन होगा, न्यूट्रॉन होगा और इलेक्ट्रॉन होगा। प्रोटॉन जो होता है वह क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज वाला होता है। इलेक्ट्रॉन क्या होता है, निगेटिव चार्ज वाला होता है, और न्यूट्रॉन क्या होता है, उदासीन होता है या फिर इस पर कोई चार्ज नहीं होता। तो अगर हम कहें कि कोई एटम है, उस एटम के पास जो है कि प्रोटॉन ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है, वहां पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा है। अगर कोई कण है और जो है कि वस्तु है जिसमें क्या है और इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, तो हम क्या कहेंगे, उसके पास निगेटिव चार्ज ज़्यादा है। तो इस तरह से हर कण में क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन होता है, एक जो है कि प्रोटॉन होता है, और उसके वजह से एक पॉजिटिव एक निगेटिव चार्ज होने की वजह से ओवरऑल उस एटम का जो चार्ज होता है वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। लेकिन आपको यह भी पता है कि अगर हम क्या करें कि दो कणों को ले लें, दो पदार्थों को ले लें और उनमें हम घर्षण करें, तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में क्या हो जाता है, ट्रांसफर हो जाता है। अब देखिए इलेक्ट्रॉन क्या होगा, जब ट्रांसफर होगा तो जिसमें से ट्रांसफर होगा उसमें से इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और जिसमें जाएगा उसमें इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। आपको पता है जैसे कि हमने कहा हर चीज़ क्या है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है, तो किसी एक वस्तु में से इलेक्ट्रॉन बार बार बाहर जा रहा है तो वहां पर बच क्या रहा है, प्रोटॉन बच रहा है जो कि पॉजिटिव चार्ज वाला है, और जिसमें इलेक्ट्रॉन बार बार जा रहा है उसमें क्या हो रहा है, निगेटिव चार्ज हो रहा है। अब देखिए इसको एक उदाहरण से समझिए, सभी चीजें क्लियर होंगी। जैसे आप बाल में क्या करते हैं, कंघी करते हैं, तो कंघी के से कुछ इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, आपके बाल में आ जाते हैं, और कंघी में क्या हो गए आपके, अब जो कंघी है उसका नेगेटिव चार्ज, चूंकि उसमें से इलेक्ट्रॉन जा चुका है तो उसमें से क्या हो गया, नेगेटिव चार्ज चला गया, इलेक्ट्रॉन के मतलब नेगेटिव चार्ज गया, उसमें क्या बचा, जो पॉजिटिव चार्ज है वह बचा। जब पॉजिटिव चार्ज बचा, वह पॉजिटिव चार्ज ही क्या करता है कि आपने देखा होगा कि कंघी करने के बाद आप किसी कागज को जो उदासीन है जिसमें कोई चार्ज नहीं, कागज उसके पास रखिए तो कागज के टुकड़ों को खींचता है, तो यह जो पॉजिटिव चार्ज उसके अंदर आया यही कहलाता है स्टैटिक चार्ज। स्टैटिक चार्ज क्या क्या है, जो कंघी में था वह क्या करता है, वह जो है कि जो कागज के उदासीन कण हैं उनको खींचता है। जैसे कि इसमें देखिए, अब देखिए कंघी दिखाया गया है, तो इसमें कंघी से क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन कुछ निकलकर आपके बालों में चला गया। कंघी में क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन कम हो गए, और इलेक्ट्रॉन कम होने की वजह से यह जो कंघी है इसमें क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज आया, और ये जो पॉजिटिव चार्ज आया इसी को बोलते हैं हम स्टैटिक एनर्जी। और यह स्टैटिक एनर्जी जब इसमें ज़्यादा आई तो यह उदासीन कागजों को अपनी तरफ क्या कर रहा है, खींच रहा है। अब ये जितनी चीज़ें हमने बताई ये आगे हम जो है कि बादल बनने की प्रक्रिया है उससे हम जोड़ते हैं। आपको पता है कि जो यह बिजली करने गिरने की क्रिया है ये भी क्या है, इसी स्टैटिक जो एनर्जी है इसी का कारण होता है। अर्थात जब बादलों में, बादल क्या होते हैं, इसमें भी जो है कि कुछ कण हैं, यही कण क्या होते हैं जब आपस में टकराते हैं ना, तो इन्हीं बादलों के टकराने की वजह से क्या होता है, बिजली उत्पन्न होती है। इसको और आसान शब्दों में आइए मैं समझाता हूँ। देखिए बादल बनता कैसे है कि बादल बनने का मतलब क्या है कि पृथ्वी की सतह का तापमान ज़्यादा हो, होता है, वायुमंडल ज़्यादा हो का तापमान ज़्यादा होता है, इससे क्या होता है, बाष्पीकरण होता है। अब बाष्पीकरण से से क्या हो रहा है, ऊर्जा ऊपर जा रही है बाष्प के रूप में, ऊपर जाके बादल का निर्माण होता है। और जो बादल का निर्माण होता है तो बादल कोई पतली लेयर नहीं होती, बादलों का जो पूरा बनना प्रारंभ होता है तो बादल जो है कि कई किलोमीटर मोटे होते हैं। अब इसमें क्या हो जाता है, बादल के ऊपर वाले भाग में बर्फ के कण होते हैं, क्योंकि अधिक ऊंचाई पे ऊपर वाला भाग अधिक ऊंचाई पे है तो वहां पर ठंड ज्यादा है तो वहां पे बर्फ के कण बन जाते हैं। और जब यह बर्फ के कण हवा से टकराते हैं, इनमें घर्षण उत्पन्न होता है, तो इसी से इन्हीं बादलों में क्या होता है, स्टैटिक चार्ज उत्पन्न होता है। तो यह स्टैटिक चार्ज भी क्या होता है, जैसे कंघी क्या कर रही थी, कागज को खींच रही थी, ठीक इसी तरह से अब यह बादल के कण जब इसमें स्टैटिक एनर्जी उत्पन्न हुई तो यह क्या करेगी, अपने से निगेटिव एनर्जी की चीजों को खींचेगी। बादलों में अगर ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, तो पृथ्वी पर कहीं पर भी उसको निगेटिव चार्ज दिखेगा, वहीं पर क्या होगा, बिजली गिर जाएगी। जैसे बादल तेजी से टकराते हैं, उनके जो पार्टिकल्स हैं वह क्या है, चार्ज वाले हैं, वो आयनीकृत हो चुके हैं और इन्हीं घर्षण की वजह से बहुत ज्यादा बिजली उत्पन्न होती है। और जब धरती पर कोई ऐसी जगह दिखती है जहां पर अपोजिट चार्ज उनको दिखाई देता है तो बिजली क्या हो जाती है, गिर जाती है। जैसे कि हमने कहा कि बादल जो होते हैं उन बादलों का ऊपरा और ऊपरी और निचला जो भाग होता है, तो ऊपरी भाग में क्या होता है आपको पता है, वहां पर जो है कि प्रोटॉन ज़्यादा होता है, पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होता है। इलेक्ट्रॉन का जो निचला भाग है उसमें नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होता है। तो ऐसे में आप देखिए ये बादल का जो निचला भाग जिसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है उसको पृथ्वी पर कहीं पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा दिखाई देता है, उससे क्या हो जाता है, वो टकरा जाता है और इसी से क्या होता है, बिजली गिरने की घटना होती है। कुल मिलाकर धरती के हर कण में भी पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज हैं और यही पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज जब बादलों से क्रिया करते हैं तो बिजली बनती है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हैं क्लाउड्स है, क्लाउड्स के ऊपर आपको पॉजिटिव चार्ज दिखाया गया, नीचे जो कि निगेटिव चार्ज दिखाया गया। अब धरती के पॉजिटिव चार्ज से क्रिया करके जो है कि निगेटिव चार्ज क्लाउड्स का जो है वह क्या कर रहा है, नीचे की ओर गिरेगा, इसी से बिजली गिरना कहेंगे। आप इसमें भी देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए अपर जो क्लाउड्स है उसमें पॉजिटिव चार्ज है और ये जो ऊपर में पॉजिटिव चार्ज हैं इनको जमीन पर कहीं नेगेटिव चार्ज दिखाई देगा, ये तुरंत गिर जाएंगे और इसके वजह से क्या होगा, बादल यह जो है कि बिजली नीचे की ओर आएगी। तो बादलों का जो निगेटिव चार्ज है जब पृथ्वी के पॉजिटिव चार्ज से टकराता है तो इसे बिजली गिरना कहते हैं। और इसी तरह से बादलों का जो पॉजिटिव चार्ज धरती के निगेटिव चार्ज से करता है तो इसको भी आप बिजली गिरना कहते हैं। अर्थात बिजली गिरने का मतलब क्या है कि पृथ्वी का जो अपोजिट चार्ज है उससे बादलों के चार्ज का क्रिया करना, और जब यही क्रिया होती रहती है तो इसी से बिजली हमारे सतह तक पहुंचती है। अन्यथा बिजली बादलों में तो बनती रहती है, कड़कती रहती है, हमें पता भी नहीं चलता, हम केवल सुनते हैं, उसकी चमक को देखते हैं, लेकिन जो नीचे गिरती है उसमें कहीं ना कहीं पृथ्वी का जो पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज है वो भी कार्य कर रहा होता है। तो इस तरह से हमने देखा कि बादलों का निगेटिव चार्ज जब धरती पर डिस्चार्ज होता है या पॉजिटिव चार्ज जब धरती पर डिस्चार्ज होता है तो उसी को हम बिजली गिरना कहते हैं। धरती और बादल के चार्ज जब आपस में मिलते हैं तो ये क्या होता है, बिजली धरती पर गिरती। अब घातक क्यों है? दरअसल ये जब बिजली गिरती है तो इसमें जो तापमान होता है इसका, बिजली का, वह सूर्य की सतह के तापमान से पांच गुना ज्यादा होता है। सोचिए कितनी ज्यादा गर्मी जहां पर गिरती होगी उस चीज को पहुंचती होगी। इसकी जो क्षमता होती है बिजली की वह 10 करोड़ वोल्ट होती है, जबकि हमारे घरों में देखिए इतनी चीजें इलेक्ट्रिक वाली हैं वह सिर्फ 220 वोल्ट वाली होती हैं। और यह जो बिजली गिरने की घटना होती है आपने देखा होगा इसमें आवाज बाद में क्यों आती है, क्योंकि ध्वनि की गति क्या है, प्रकाश से कम है, तो ध्वनि के जो ध्वनि है वो बाद में आती है, प्रकाश की गति ज्यादा है तो प्रकाश पहले आ जाता है। और बिजली की जो रोशनी है वह आपने देखा होगा कि उसके पाँच सेकेंड बाद अगर आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब यह है कि जो बिजली गिरने की घटना है वह एक मील दूर घटित हुई है। अगर जो है कि आवाज़ जो है कि दस सेकेंड बाद आ रहा है तो मान के चलिए जो बिजली गिरने की घटना है आपसे दो मील दूर हुई है। अर्थात पाँच सेकेंड बाद अगर आवाज़ आई तो मान के चलिए एक मील दूर गिरी है और दस सेकेंड बाद आई तो दो मील दूर पर बिजली गिरने की घटना घटित हुई है। बिजली की जो चमक है वह सौ मील तक देखी जा सकती है और बारह मील तक जो है कि इसकी आवाज़ सुनी जा सकती है। बिजली गिरने का जो डर है इसको बोला जाता है एस्ट्रोफोबिया, और बिजली कड़कने का जो अध्ययन है, बिजली चमकने का जो अध्ययन है, इसको बोला जाता है फुलमिंगोलॉजी। तो ये जो चीज़ें थी आई होप आप संक्षेप में समझ पाए होंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.